दोस्तो इस बटन को दबाकर वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस लाल वाली बटन को दबाकर चैनल को सबक्राइब कर लीजीए साथ में घंटी का बटन जरूर दबाए हमारे वीडियो सबसे पहले देखे हुआ अप सभी लोग आपका हमारे यूटूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने ShareChat application में एक गुरूप कैसे बना सकते हैं तो वीडियो को complete देखना मैं आज की इस वीडियो में आपको complete प्रोसेस बताऊंगा तो वीडियो को लाज तक देखते रहे और वीडियो अच्छे लेगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पहना है तो चैनल को सब्सक्राइब कि की बेल आइकन को फिरस कर लीजिए तो चलिए बिना समय गमाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने सेर्चेट अप्लिकेशन को ओपन करना है ओपन करने के बाद आप अपने यहां प्रोफाइल वाले अप्शन पर जाएगा यहां पर जाने के बाद आपका अपना प्रोफाइल ओपन हो जाएगा तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं अग गुरूप को आप यहां पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद आप जिस भी गुरूप में जॉइन होगे वो आ जाएगा अब यहां पर एक ओप्षन आपको मिलेगा गुरूप बनाएं आप यहां पर क्लिक करेंगे अब यहां से आपको गुरूप बनाना है अब जो भी गुरूप बनाना चाहते हूँ वो आप उसका यहां पर नियम डालेंगे और यहाँ पर आप description डालेगे तो मैं यहाँ से जल्दी जल्दी अपने group का name डाल देता हूँ description और उसके बाद आपको अपना यहाँ category चले करना है कि आपकी इस category का group बनाए है तो मैं यहाँ से funny वाला चूज कर लेता हूँ हसिये और हसाईये पर मैं यहाँ पर click करता हूँ और आपको यहाँ पर अपने group का कोई एक image लगाना है तो आप यहाँ image वाले option पर click करेंगे यहाँ गैलरी में जाएंगे तो यहाँ पर मैंने image select कर लिया है और आपको यहाँ right वाले option पर आपको click करना है तो आपका successfully group बन जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आ गया है notification अब आप funny live के मालिक के और admin हो गए हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर मेरा photo आ गया है और मेरा group बन के radio हो गया है अगर वीडियो अच्छे लेको तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कि के बेल आइकन को फिरस कर लेजिए अगर आपके मन में कोई confusion हो तो आप नीचे comment करके पूँच सकते हैं